किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल से खरपतवार को संपूर्ण तरह से कैसे ख़त्म करें। किसान भाइयों, आज हम किसानों के लिए खरपतवार एक इतनी बड़ी समस्या बन चुका है कि अगर जो समय रहते उसको हम कंट्रोल नहीं करते हैं तो हमारी पूरी फसल चौपट कर देता है। तो आज मैं किसान भाइयों आपको एक ऐसा टेक्निकल बताऊंगा जो एक ही स्प्रे में आप चौड़ी पत्ती के खरपतवार और सकड़ी पत्ती के खरपतवार और उसके साथ साथ जो एक जिद्दी बोकना और दीवानिया जो करके खरपतवार आता है वो इतनी आसानी से नष्ट नहीं होता है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको उसको कैसे नष्ट करें इसके बारे में बताऊंगा, तो वीडियो पूरा देखिएगा। और जो किसान भाई पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और अन्य किसानों के साथ में वीडियो को अवश्य शेयर कीजिएगा ताकि यह जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक पहुंच सके। किसान भाइयों, वर्तमान समय में जिस तरह से बारिश हो रही है उसको देखते हुए अनुमान यह लगाया जा रहा है कि आज जो सोयाबीन की फसल में खरपतवारों का प्रकोप ज़्यादा बनने वाला है और समय रहते अगर जो हमने सही दवाई का स्प्रे नहीं किया तो हम उसे बाद में ख़त्म नहीं कर सकते। जिस तरह से मान लो मज़दूरों से या कुल्पे चला के हम अगर जो खरपतवार को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो संपूर्ण तरह से खरपतवार कंट्रोल नहीं होते हैं। तो आज हम आपको तीन ऐसे टेक्निकल बताने वाला हूं कि तीनों को अगर जो एक साथ हम स्प्रे करेंगे तो यूँ समझ लो कि आपकी सोयाबीन की फसल से चौड़ी पत्ती के खरपतवार और संकड़ी पत्ती के साथ खरपतवार के साथ साथ में दीवानिया और बोकना और ये जो जिद्दी खरपतवार है ये भी संपूर्ण तरह से ख़त्म हो जाएंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो पूरा देखिएगा।
किसान भाइयों, मार्केट में बहुत सारी कंपनियों के खरपतवार मौजूद है, लेकिन कोई भी दवाई सभी प्रकार के खरपतवारों को ख़त्म नहीं करती हैं। सभी खरपतवार दवाइयों में कुछ न कुछ कमियां होती हैं। कोई चौड़ी पत्ती के खरपतवार को नष्ट करता है तो कोई सकड़ी पत्ती के खरपतवार को नष्ट करता है। अगर जो हमें चौड़ी और सकड़ी दोनों पत्ती के खरपतवारों को अगर जो एक साथ नष्ट करना है तो हमें तीन दवाइयों का कॉम्बिनेशन बनाकर स्प्रे करना पड़ेगा, तभी हमें जाके एक अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। तो किसान भाई, आज हम जो दवाइयाँ लेने वाले हैं उसमें तीन टेक्निकल है, तीनों टेक्निकल को हम एक साथ मिलाकर स्प्रे करने वाले हैं। तो
भाई, हमारी जो पहला जो टेक्निकल पहली जो दवाई है उसका नाम है इमाजी थापर दस प्रतिशत एस एल फार्म में। जैसे कि मेरे किसान भाई परसूट के नाम से जाते हैं और बीट ब्लॉक के नाम से भी आती है, लगान के नाम से बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं। आप किसी भी कंपनी का इमाजी थापर दस प्रतिशत एस एल फार्म में हो वो ले लीजिए। जो परसूट चाहो परसूट ले सकते हो, बीट ब्लॉक ले सकते हो, जिसका आप अच्छा रिजल्ट मिलता है आपको वो ले सकते हो। और उसके बाद में जो दूसरा टेक्निकल हमारा है क्लोरोन्यूरान इथाइल पच्चीस प्रतिशत डब्ल्यू जी फार्म में, जिसे कि क्लोबेन के नाम से आता है। उसके बाद बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, लेकिन जो एक अच्छा रिजल्ट देती हैं, जो क्लोबेन, जो ओरिजिनल क्लोबेन डुपोंट का आता है उसे ही लेना है हमें।
उसके बाद हमारा जो तीसरा टेक्निकल आता है उसका नाम है प्रोपाक्यूजाफॉप दस प्रतिशत एस ई, जिसे कि मेरे किसान भाई टरगा सुपर के नाम से जानते हैं, जो कि अदामा का एजेल के नाम से आता है, धानुका का टरगा सुपर के नाम से आता है, या बायर का विप सुपर के नाम से आता है। और बहुत सारे दूसरी कंपनियां भी हैं, जैसे कि डव कंपनी का गैलिएंट के नाम से आता है, जो सबसे बेस्ट होता है। आप किसी भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं। किसान भाइयों, इन तीनों को मिलाने का और इनका काम करने का तरीका क्या है ये थोड़ा हम समझ लेते हैं। जैसे कि हम सबसे पहले परसूट की बात करते हैं। परसूट दो से तीन पत्ती के जब हमारे खरपतवार होते हैं, वो चौड़ी पत्ती और सकरी पत्ती दोनों पे काम करता है, लेकिन सकरी पत्ती पे थोड़ा कम काम करता है। तो जैसे कि परसूट कंजरू, दिवालिया, छोटी दूधी, जंगली चौलाई, चिरपोटा, जंगली जूट, इन सभी प्रकार के घासों पर अच्छा नियंत्रण कर लेता है। लेकिन जो चौड़ी पत्ती जैसे दीवानिया, बोकना, ये जो चीज़ें रहती हैं, इन घासों पर इसका कंट्रोल नहीं होता हो पाता है। उसके बाद इसकी जो मात्रा रखनी है किसान भाइयों, हमें 300 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से हमें स्प्रे करना है इसका। दूसरे नंबर पर किसान भाइयों, हमने डुपोंट का क्लोबेन जो लिया है, उसका जो काम करने का तरीका होता है वह भी तीन से चार पत्ती के खरपतवार होते हैं, उन पर अच्छी तरह से आसानी से कंट्रोल कर लेता है। वह सिर्फ चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों पर ही कंट्रोल होता है, उसका सकड़ी पत्ती वाले खरपतवारों पर कोई कंट्रोल नहीं होता। चौड़ी पत्ती में जैसे कि बोखना, फुलकिया, कंजरू और दीवानिया, इन चार प्रकार के खरपतवारों पर अच्छी तरह से कंट्रोल कर लेता है। किसान भाई, इसके डोज की बात करते हैं तो इसका 180 ग्राम का जो पैक होता है उसको हमें एक लीटर पानी में घोल बनाना है और वह घोल साढ़े तीन एकड़ में स्प्रे करना है। किसान भाइयों, तीसरे नंबर पर हमारी जो दवाई आती है वो हमने ली है टरगा सुपर। टरगा सुपर लंबी पत्ती के खरपतवारों पर आसानी से कंट्रोल कर लेता है। जब खरपतवार तीन से चार पत्ती की अवधि में होते हैं, जैसे कि मान लो पाँच या छः इंच के जब होते हैं, उस समय हम इसका स्प्रे करते हैं तो हमें एक अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो वह किन किन खरपतवारों को कंट्रोल करता है? सावा, मकड़ा घास, सुनहरी घास, चनियावरी और कुछ कुछ हद पर मोतीड़ा, जैसे कि जिसे हमें हिंदी भाषा में मोतीड़ा घास कहते हैं, उस पर भी इसका अच्छा कंट्रोल कर लेता है। इसकी डोज की बात करते हैं किसान भाइयों, तो हमें 300 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका स्प्रे करता है, करना है। तो यूँ मिलाकर किसान भाइयों, जो तीनों दवाइयाँ रहती हैं हमारी, परसूट, क्लोबेन और टरगा सुपर, इन तीनों दवाइयों को यूँ समझ लो एक एक लीटर का हमारी जो दवाइयाँ बन चुकी हैं, इन तीनों दवाइयों को हमें साढ़े तीन एकड़ में मिलाकर स्प्रे करना है, तभी हमें एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर जो एक सीधी भाषा में मैं कहता हूँ तो यूँ समझ लीजिए कि सात बीघे में हमें इन तीनों दवाइयों का स्प्रे करना है। इससे ज़्यादा जगह में स्प्रे नहीं करना है, नहीं तो हमें एक अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा।
ये थी किसान भाइयों आज की खरपतवार के ऊपर संपूर्ण जानकारी। अगर जो किसान भाइयों वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और अन्य किसान भाइयों के साथ में इसे शेयर भी ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरे किसान भाई सभी इस दवाई का उपयोग कर सकें। जय हिंद।